वैश्विक स्तर पर गेहूँ का सबसे अधिक उत्पादन रूस एवं यूक्रेन में होता है, लेकिन दोनों देशों के बीच चल रहे युद्ध के कारण गेहूँ का उत्पादन प्रभावित हुआ है। यही कारण है कि वैश्विक स्तर पर खाद्यान्न संकट बना हुआ है। दोनों देशों के मध्य युद्ध की शुरुआत के दौरान भारत से गेहूँ निर्यात किया गया था, किंतु इसके बाद गेहूँ निर्यात पर प्रतिबंध लगा हुआ है। गेहूँ के भाव नियंत्रित करने के लिए हाल ही में केंद्र सरकार ने तय कर दी है। इसके बावजूद गेहूँ के औसत भाव में बढ़ोतरी हुई है। मंडी में गेहूँ के औसत भाव वर्तमान में 2400 से 3200 रुपये प्रति क्विंटल तक बने हुए हैं। बाजार में औसत खेरची भाव खेती भाव तीस दशमलव नौ नौ रुपये प्रति किलोग्राम अर्थात तीन हजार निन्यानवे रुपये प्रति क्विंटल के लगभग हैं। रिपोर्ट के अनुसार पिछले एक वर्ष के दौरान गेहूँ के भाव में दो रुपये प्रति किलो की बढ़ोतरी हुई है। पिछले वर्ष इस वर्ष आटे की कीमत प्रति किलो चौंतीस दशमलव दो नौ रुपये से बढ़कर छत्तीस दशमलव एक तीन रुपये हुई है। आधिकारिक आंकड़ों से पता चलता है कि पिछले साल की तुलना में गेहूँ के भाव के अनुसार गेहूँ और आटे की कीमतें भी दो रुपये प्रति किलोग्राम तक बढ़ गई हैं। तीस जून तक गेहूँ की औसत खुदरा कीमत तीस दशमलव नौ नौ रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो एक साल पहले अट्ठाईस दशमलव नौ पाँच रुपये थी। गेहूँ के आटे की कीमतें भी पिछले साल के चौंतीस दशमलव दो नौ रुपये प्रति किलोग्राम के मुकाबले बढ़कर छत्तीस दशमलव एक तीन रुपये प्रति किलोग्राम हो गई हैं। मंडियों में प्रमुख रूप से लोकवन, पूर्णा, शरबती, पूसा अहिल्या एक हजार छह सौ चौंतीस, जी डब्ल्यू पाँच सौ तेरह सहित कुछ अन्य वैरायटियों के दाम दो हज़ार सात सौ से तीन हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक है। गेहूँ की खरीद का मार्केटिंग सीजन अब समाप्त हो चुका है। इस बार केंद्रीय पूल के लिए दो सौ छियासठ लाख टन गेहूँ खरीदा गया, जो पिछले साल से चार लाख टन या एक दशमलव पाँच प्रतिशत ज्यादा रहा। एक जुलाई को भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के पास दो सौ सत्तानवे दशमलव छह शून्य लाख टन गेहूँ का स्टॉक मौजूद था, जो तय न्यूनतम आवश्यक मात्रा दो सौ पचहत्तर दशमलव आठ शून्य लाख टन से अधिक है। गेहूँ की खरीद का सीजन 30 जून को समाप्त हो गया। मध्य प्रदेश में कुल खरीद सैंतालीस दशमलव एक शून्य लाख टन तक ही पहुँच सकी, जो 80 लाख टन के नियत लक्ष्य से काफी कम रही। पंजाब में पाँच एजेंसियों द्वारा केंद्रीय पूल के लिए एक सौ चौबीस दशमलव छह शून्य लाख टन गेहूँ खरीदा गया, जो 130 लाख टन के नियत लक्ष्य से कुछ पीछे रह गया। इसी तरह हरियाणा में 80 लाख टन के नियत लक्ष्य की तुलना में इकहत्तर दशमलव पाँच शून्य लाख टन गेहूँ की खरीद हुई। इसके अलावा उत्तर प्रदेश एवं राजस्थान में भी लक्ष्य से काफी कम गेहूँ खरीदा जा सका। भविष्य में गेहूँ के भाव नियंत्रित करने एवं जमाखोरी रोकने के लिए के लिए केंद्र सरकार ने गेहूँ पर स्टॉक होल्डिंग लिमिट लगा दी है।
यह लिमिट सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के traders, wholesaler, retailers, big chain retailers और प्रोसेसर्स पर लागू होगी। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए यह आदेश 31 मार्च 2025 तक लागू रहेगा। सरकार द्वारा जारी किए गए मापदंड के अनुसार अब होलसेलर्स के लिए स्टॉक सीमा 3000 टन होगी, जबकि प्रोसेसर के लिए यह प्रोसेसिंग कैपेसिटी का 70 परसेंट होगी। बिग चेन रिटेलर्स के लिए यह 10 टन प्रति आउटलेट होगी, जिसकी कुल सीमा 3000 टन होगी। सिंगल रिटेलर्स के लिए 10 टन होगी। सूत्रों के अनुसार सरकार के पास प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना तथा अन्य कल्याणकारी योजनाओं की जरूरतों को पूरा करने तथा बाजार में प्रभावी ढंग से हस्तक्षेप करने के लिए गेहूं का पर्याप्त स्टॉक उपलब्ध है। गरीब कालीन योजना के तहत लगभग एक सौ चौरासी लाख टन गेहूं की वार्षिक आपूर्ति की जरूरत पड़ती है। चालू वर्ष के दौरान देश के लगभग 21 लाख किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर दो सौ छियासठ लाख टन गेहूं की खरीद की गई है। पिछले मार्केटिंग सीजन में 28 जून से 28 फरवरी के दौरान खुले बाजार बिक्री योजना के तहत सरकार द्वारा लगभग 100 लाख टन गेहूं बेचा गया, जिससे कीमतों में तेज उछाल नहीं आ सका। इस वर्ष भी गेहूं की कीमतों में अगर तेजी से उछाल आता है तो सरकार खुले बाजार में बिक्री शुरू कर देगी। Bureau report, Market Times TV.